नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले हैं यूपीएसआई एग्जाम 20 नवंबर 2021 की तीनों पारियों यानी first plus second plus third shift में पूछे गए लगभग सारे जीके के सवाल यहाँ पर मिल चुके हैं। जीके के सवाल इन तीनों पारी में 120 सवाल पूछे गए थे प्रत्येक शिफ्ट में, जैसे कि 40 सवाल पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर प्रथम पारी में 40 में से 35 सवाल मिले हैं। सेकंड शिफ्ट के यहाँ पर लगभग सारे यानी अड़तीस सवाल और थर्ड शिफ्ट के भी अड़तीस के आसपास सवाल मिल चुके हैं। सारे एग्जैक्ट और ऑथेंटिक सवाल एक्स्ट्रा फैक्ट सहित जाने वाले हैं, जो आने वाले शिफ्ट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वीडियो बहुत ज़्यादा डिले हो गया है क्योंकि पूरे में से लगभग पूरे सवाल मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, बार बार स्टूडेंट को रिकॉल कराना पड़ता है कि सवाल भेजिए, उसके बाद एक्स्ट्रा फैक्ट वगैरह ऐड करना। तो इस एफर्ट के लिए लाइक ज़रूर कर देना। इस वीडियो में लाइक का एम रखते हैं छः हज़ार लाइक का, I hope आप कंप्लीट कर देंगे। तो फटाफट लाइक करते हुए वीडियो को कंटिन्यू कीजिएगा। इसकी पीडीएफ फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलने वाली है। जिन भी कैंडिडेट ने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। जैसे भी आपका एग्जाम एंड होता है वहाँ पर आपकी शिफ्ट में पूछे गए जीके के सवाल आप भेज सकते हो। एग्जाम एंड होने के बाद सवाल सेंड करने की लिंक मिल जाती है। तो शुरुआत करेंगे सेकंड शिफ्ट के सवालों के साथ, उसके बाद थर्ड शिफ्ट के सवाल देखेंगे और लास्ट में कवर करने वाले हैं अपन प्रथम पारी में पूछे गए जीके के क्वेश्चंस। तो सेकंड सेट में इन सभी कैंडिडेट का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने रियल और ऑथेंटिक सवाल है वो टेलीग्राम पर सेंड किए थे। तो ये सभी सवाल जाने और कंटिन्यू करें। उससे पहले मैं आपको बता दूं, आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हो, अपनी तैयारी को परखने के लिए, कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ाने के लिए, टाइम मैनेजमेंट हो गया, इन सभी के लिए स्मार्ट वर्क के तौर पर आपको mock test लगाना बहुत ज़्यादा जरूरी है। mock test के लिए टेस्ट बुक इसलिए बेहतरीन प्लेटफॉर्म है, यहाँ पर आप अनलिमिटेड mock test लगा सकते हो। सेकंड है कि सभी एग्जाम्स के, आप चाहे रेलवे की तैयारी कर रहे हो, एसएससी, बैंकिंग, डिफेंस या फिर किसी भी स्टेट लेवल के पुलिस है, एसआई है, इन सभी एग्जाम्स के mock test आपको एक ही पास के अंतर्गत, वो भी एग्जाम ओरिएंटेड, एग्जाम पैटर्न पर आधारित अवेलेबल हो जाते हैं। अब यहाँ पर ऑफर चल रहा है जहाँ पर आप यदि TTGK Coupon Code यूज करते हो तो इन सभी पास के mock test आपको 12 मंथ के बजाय 14 मंथ की वैलिडिटी में, वो भी दो सौ अस्सी रुपये में अवेलेबल हो रहे हैं। यहाँ पर एक सौ बीस रुपये का आपको डायरेक्ट डिस्काउंट मिल रहा है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी या फिर टेस्ट बुक ऐप वेबसाइट दोनों पर इस Coupon Code का यूज़ करते हुए आप फायदा उठा सकते हो, जिससे पचास फीसदी तैयारी आपकी mock test से ही कंप्लीट हो जाती है और जो सेम एग्जाम पैटर्न और डैशबोर्ड पर आधारित यहाँ पर आपको mock test देखने को मिलते हैं। तो चलिए कंटिन्यू कर लेते हैं, सेकंड शिफ्ट के सवाल के साथ शुरुआत करते हैं। पहला सवाल, आगरा विश्वविद्यालय जो पहले उसका नाम था, अब इसका नाम है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी। इसकी स्थापना कब हुई है? इसकी स्थापना दोस्तों एक जुलाई उन्नीस सौ सत्ताईस में हुई है। कहाँ पर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय तो दे रखा है आगरा में है। स्थापना उन्नीस सौ सत्ताईस में हुई थी। ब्रिक्स राष्ट्रों के द्वारा स्थापित बैंक कौन सी है? तो ब्रिक्स जो देश हैं, पांच देश हैं, ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका, इनके द्वारा स्थापित जो बैंक है उसका नाम है एनडीबी यानी न्यू डेवलपमेंट बैंक, जिसकी स्थापना दो हज़ार चौदह में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर शंघाई चाइना में है और वर्तमान में इसके प्रेसिडेंट यानी न्यू डेवलपमेंट बैंक के जो अध्यक्ष है वो है मार्कोस पार्डो त्रियोजो। अगला सवाल यहाँ पर सवाल नंबर थ्री, मौलिक अधिकार संविधान के किस भाग में है? भाग थ्री में आप सभी को पता है आर्टिकल बारह से पैंतीस में मूलभूत अधिकार है। आर्टिकल अड़तालीस किससे संबंधित है? अनुच्छेद अड़तालीस की बात करें तो ये कृषि और पशुपालन का है, जो राज्य कृषि और पशुपालन को आधुनिक और वैज्ञानिक प्रणालियों से संगठित करने का प्रयास करेगा। तो ये पशुपालन और कृषि से संबंधित आर्टिकल अड़तालीस है। आर्टिकल एक सौ उनहत्तर किससे संबंधित है? अनुच्छेद एक सौ का आपको पूछा है, तो राज्यों में विधान परिषदों का उत्साधन या सर्जन होता है। तो विधान परिषद है उनसे संबंधित आर्टिकल है जो भी छह राज्य में अभी वर्तमान में विधान परिषद है, यानी दोहरा सदन है आपके, जिसमें विधानसभा और विधान परिषद दोनों हैं। तो विधान परिषद इसका गठन या फिर सर्जन आर्टिकल एक सौ उनहत्तर में जो आपको पूछा है। छह कौन से राज्य है, तू भी मजा कर वाली जो ट्रिक है, यानी आंध्र प्रदेश, बिहार, कर्नाटक, महाराष्ट्र, तेलंगाना और उत्तर प्रदेश में विधान परिषद है। पहले जो जम्मू कश्मीर में भी था विधान परिषद, लेकिन अभी ये यूटी बन गया है, केंद्र शासित प्रदेश हो चुका है। तो विधान परिषद की जब बात हो रही है तो इसके गठन के लिए आपको क्या चाहिए, सबसे पहले तो दो तिहाई बहुमत चाहिए। तो संविधान का आर्टिकल एक सौ उनहत्तर के अनुसार राज्य को विधान परिषद के गठन या विघटन करने का अधिकार है, परंतु इसके लिए प्रस्तुत विधेयक का विधानसभा में सबसे पहले तो दो तिहाई बहुमत से पारित करना पड़ेगा। उसके बाद जैसे कि आंध्र प्रदेश ने विघटन के लिए भेजा, लेकिन बाद में संसद में भी वो पारित होना चाहिए, नेक्स्ट बिल है, उसके बाद राष्ट्रपति हस्ताक्षर करेंगे फिर हो पाएगा वो। तो आर्टिकल एक सौ इकहत्तर क्या कहता है, अभी सभी राज्यों में विधान परिषद तो नहीं है, इसके लिए कुछ शर्त भी है। तो विधान परिषद के कुल सदस्यों की संख्या है, जितने भी विधान परिषद के कुल सदस्य हैं वो राज्य विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या का एक तिहाई से अधिक नहीं होगा। एक तिहाई से अधिक सदस्य विधान परिषद में नहीं हो सकते हैं। किसकी बात हो रही है, विधान विधानसभा के सदस्यों का एक तिहाई। ऐसा भी नहीं है कि किसी राज्य की विधानसभा में सदस्य काफ़ी कम है तो कम से कम चालीस सदस्य तो चाहिए ही चाहिए, नहीं चालीस गुना आप तीन करेंगे तो एक सौ बीस सदस्य विधानसभा में होने ही चाहिए। उस केस में ये एक तिहाई नहीं, इसमें ये कंडीशन एक तिहाई से अधिक नहीं होगा, यानी कम तो कितने भी हो सकते हैं, लेकिन मिनिमम कम के केस में वो चालीस से कम नहीं होने चाहिए, ये शर्त आपको याद रखनी है। और बाकी विधान परिषद के सदस्यों का कार्यकाल राज्यसभा की भांति छः वर्ष का ही होता है और इसमें एक तिहाई सदस्य दो वर्ष में सेवानिवृत्त भी होते हैं। अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर, अनुसूचित जाति और जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम कब पारित हुआ, रिपीट हुआ, इससे प्रीवियस सेट में आ चुका है, सेम सवाल आया। S C S T act जो अत्याचार निवारण वाला एक्ट है वो उन्नीस सौ नवासी में पारित हुआ, कब, नाइनटीन एट्टी नाइन में। आईपीसी की धारा तीन सौ छब्बीस बी में किसका प्रावधान है, आईपीसी की धारा तीन सौ छब्बीस बी से पूछा गया तो एसिड अटैक वाला है। इससे पहले तीन सौ छब्बीस ए आया था जिसमें मैंने आपको तीन सौ छब्बीस बी का भी बताया था, तो यहाँ पर आज आ गया है सवाल। आईपीसी की धारा तीन सौ छब्बीस बी में अगर कोई शख्स किसी का किसी पर अंग खराब करने या उसे नुकसान पहुंचाने की नीयत से एसिड फेंकने की कोशिश करता है, ठीक है, कोशिश करता है, तो उसके खिलाफ आईपीसी की धारा तीन सौ छब्बीस बी के तहत केस दर्ज होगा, जिसमें जो सजा रहती है जो दोषी पाए जाने के केस में कम से कम पाँच साल और अधिक से अधिक सात साल की कैद की सजा का प्रावधान है, जो कि धारा है तीन सौ छब्बीस बी में। तीन सौ छब्बीस ए में क्या है, अगर कोई शख्स किसी दूसरे पर एसिड से हमला करता है, ऊपर क्या था कोशिश करता है, हमला नहीं किया, उन्होंने कोशिश की थी, इस वजह से उस शख्स के शरीर पर अंग खराब हो जाते हैं, जख्म हो जाता है, झुलस जाता है, उस केस में दोषी हैं, उसको दस साल, कम से कम दस साल और उम्र कैद की सज़ा का प्रावधान है। कोशिश के केस में पाँच से सात साल है, बाकी दस साल तीन सौ छब्बीस ए के तहत कोशिश है वो तीन सौ छब्बीस बी वाली आईपीसी की धारा है।
आर्टिकल 33 किससे संबंधित है? तो आर्टिकल 33 का आपको पूछा गया है, तो अनुच्छेद 33 है, संसद को ये अधिकार देता है कि वो जो भी सशस्त्र बल है, आर्म्ड फोर्स है, पैरामिलिट्री फोर्स है, पुलिस फोर्स है और जो खुफिया एजेंसी है एवं अन्य के मूल अधिकार पर युक्तियुक्त प्रतिबंध यानी रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन लगा सके। इन पर रेस्ट्रिक्शन जो भी फोर्सेज है उस पर प्रतिबंध लगाने की जो आर्टिकल 33 में संसद का अधिकार बताया गया है। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर सवाल नंबर 9, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व हिंदी दिवस ये भी रिपीट हुआ सवाल, जो कि 10 जनवरी को मनाया जाता है। और 10 जनवरी को क्यों? क्योंकि प्रथम विश्व जो हिंदी सम्मेलन हुआ था वो 10 जनवरी 1975 को नागपुर में हुआ था। इन तीनों ही पारियों में विश्व हिंदी सम्मेलन से सवाल आया हुआ है, देखेंगे, पहली शिफ्ट का बताया हुआ, लेकिन इस वीडियो में कवर करेंगे। तीनों ही पारियों में अलग अलग, जैसे कि 12 विश्व हिंदी सम्मेलन है, जिस किसी में पूछा 8वां, 7वां, 5वां इस टाइप से। तो भारत में 14 सितंबर को तो मनाया जाता है राष्ट्रीय हिंदी दिवस और विश्व हिंदी दिवस है वो 10 जनवरी को मनाया जाता है। अगला सवाल है आपराधिक, अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन यानी इंटरपोल की बात हो रही है, उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? इंटरपोल है, इसका हेडक्वार्टर है लायन फ्रांस में, ठीक है, लायन फ्रांस में इसका वर्तमान में मुख्यालय है। इसकी स्थापना की बात करें तो 1923 में हुई थी। इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस कमीशन की स्थापना 1923 में, जब उस समय उसका मुख्यालय वियना ऑस्ट्रिया में था, ठीक है। और अभी वर्तमान में इसका मुख्यालय लियोन फ्रांस में है, एक सौ चौरानवे इसके मेंबर कंट्री है। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन उसके पद से हटा सकता है? संसद के द्वारा हटाया जाएगा। मुख्य चुनाव आयुक्त की बात करें तो राष्ट्रपति हैं, हटा सकते हैं, लेकिन जो प्रावधान वो है संसद के पास जाएगा। तो भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त को राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा और राज्यसभा में दो तिहाई बहुमत से संसद के दोनों सदन के द्वारा एक प्रस्ताव पारित करना पड़ेगा उसको हटाने के लिए, यदि वो अपने पद का दुरुपयोग करते हैं उस केस में। और भारत के आर्टिकल, संविधान के आर्टिकल 324(2 के अधीन भारत के राष्ट्रपति को मुख्य निर्वाचन आयुक्त और निर्वाचन आयुक्तों को नियुक्ति करने की शक्तियां हैं। इससे पहले आर्टिकल 324 से आया हुआ सवाल है। 324(2 के तहत राष्ट्रपति मुख्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति करते हैं, हटाने का प्रावधान पार्लियामेंट के पास में है। और ये तो राष्ट्रीय के था, बाकी राज्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है। प्रीवियस सेट में यह भी पूछा हुआ सवाल है, उनका जो कार्यकाल रहता है, जैसे मुख्य चुनाव आयुक्त का छह और पैंसठ वर्ष है, छह वर्ष जो भी पहले होगा या फिर उनकी आयु, और जो अन्य चुनाव आयुक्त हैं उनका कार्यकाल है वो छह वर्ष और बासठ वर्ष उनकी एज है। संविधान के भाग 15 के आर्टिकल 324 से 29 तक निर्वाचन से संबंधित उपबंध दिया गया है। और भारत के मुख्य परम प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त प्रीवियस सेट में आया हुआ है, सुकुमार सेन थे, 1950 से अट्ठावन तक रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का गठन 25 जनवरी 1950 को हुआ, इसलिए 25 जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय मतदाता दिवस। वर्तमान में चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं जो कौन से नंबर के, 24वें हैं, सुशील चंद्रा इनका नाम है। और इलेक्शन एक तो मुख्य चुनाव आयुक्त हैं सुशील चंद्रा और चुनाव आयुक्त दो हैं राजीव कुमार और अनूप चंद्र पांडे। मोटर वाहन अधिनियम उन्नीस की किस धारा में ई कार्ट और ई रिक्शा के नियमों का उल्लेख है? ई कार्ट और ई रिक्शा के नियमों का उल्लेख दोस्तों धारा टू ए में है। कौन सी धारा? टू ए में ई कार्ट और ई रिक्शा के नियमों का उल्लेख मिलेगा। पुर्तगाली सबसे पहले भारत कब आए थे? तो वास्को डी गामा आया था। कब आया था? 17 मई चौदह सौ अट्ठानवे को, ठीक है, चौदह सौ अट्ठानवे आपको करना होगा। पुर्तगाल का वास्को डी गामा भारत के तट पर आया, जिसके बाद भारत आने का रास्ता खुल गया। और उसके बाद मैं बात करूं अगले जो 1509 में अल्फांसो डी अल्बुकर्क है, इनसे पहले भी एक आए थे, ये उसके बाद थर्ड थे। अल्बुकर्क को अगला पुर्तगाली गवर्नर बनकर भारत भेजा गया। तो अल्फांसो डी अल्बुकर्क को ही भारत में पुर्तगाली शक्ति का असली संस्थापक माना जाता है। नेक्स्ट वन यहाँ पर what is full form of Z GATT. GATT की फुल फॉर्म आपको बतानी है। गैट यानी general agreement on tariff and trade है। वर्तमान में इसके स्थान पर जो हेडक्वार्टर है वो डब्ल्यू टी ओ है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में हुई है। इसका मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। और गैट है, इसकी संधि पर हस्ताक्षर हुए हैं एग्रीमेंट पर तीस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। सातवां विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ पर हुआ है? तो प्रत्येक सेट में आ रहा है। इससे पहले आपके पूछा गया था चौथा प्रथम सेट में, अभी सातवां पूछा गया है। और थर्ड सेट में पूछा गया था आपके नौवां विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ पर हुआ है? तो पाँच से नौ जून दो हज़ार तीन को सातवां विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ था। कहाँ पर हुआ है? पैरामेरिबो सुरीनाम में। अगला सवाल है, गुजरात में कौन सी भाषा बोली जाती है? गुजराती हो जाएगा, ये सवाल हो जाएगा, हो सकता है हिंदी में पूछा गया हो। गवाह के बयान को मजिस्ट्रेट के सामने रिकॉर्ड करना सीआरपीसी की किस धारा में उल्लेखित है? तो गवाह के बयान को रिकॉर्ड करने से संबंधित जो धारा है वो सीआरपीसी की धारा एक सौ चौंसठ भी है, एक सौ इकसठ भी है। सीआरपीसी की धारा एक सौ इकसठ है गवाह से पूछताछ के समय पुलिस के द्वारा उसका बयान दर्ज करना। जब पुलिस दर्ज करती है गवाह का बयान, वो सीआरपीसी की धारा एक सौ इकसठ के तहत, और मजिस्ट्रेट के समक्ष जो एक कह सकते हो कलमबद्ध बयान होते हैं जिनकी अहमियत अहमियत ज़्यादा होती है, वो दोस्तों धारा एक सौ चौंसठ है सीआरपीसी के, इसके तहत गवाह का मजिस्ट्रेट के सामने बयान दर्ज करने के बारे में उल्लेख मिलता है। अगला सवाल यहाँ पर, अर्धनारीश्वर किसकी रचना है? हिंदी का सवाल पूछा गया, विष्णु प्रभाकर की ये रचना है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? तो जितने भी इंपॉर्टेंट प्रोटोकॉल हैं प्रीवियस सेट में भी आए हुए हैं। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है दोस्तों ओजोन परत के संरक्षण से, ठीक है। इसके लिए वीना सम्मेलन में ये पारित हुआ था प्रोटोकॉल। मॉन्ट्रियल वैसे कनाडा की सिटी है, तो यहीं पर जो पारित हुआ था ये प्रोटोकॉल कनाडा मॉन्ट्रियल में, इसलिए इसे मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल कहा जाता है, जो ओजोन परत के संरक्षण से संबंधित है। इस पर हस्ताक्षर हुए दोस्तों नाइनटीन एट्टी सेवन में, उन्नीस सौ सत्तासी में हस्ताक्षर हुए और प्रभावी रूप से लागू एक जनवरी उन्नीस सौ नवासी को हुआ है। इससे पहले क्योटो प्रोटोकॉल का प्रीवियस एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है। क्योटो प्रोटोकॉल है ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन, जिससे ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती है। तो ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए या फिर ग्रीन ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कमी करने के लिए जो संधि पर हस्ताक्षर हुए थे क्योटो प्रोटोकॉल के तहत, और क्योटो प्रोटोकॉल को ये क्योटो सिटी है जापान में, यहाँ पर 11 दिसंबर उन्नीस को अपनाया गया था। एक दोस्तों रामसर सम्मेलन है, यूपीएसआई एग्जाम में पूछा हुआ सम्मेलन सवाल है कि ये किससे संबंधित है, तो आर्द्र भूमि के संरक्षण यानी नम भूमि के संरक्षण से संबंधित है रामसर सम्मेलन। अगला सवाल है यौन अपराधों से बच्चों का संरक्षण एक्ट यानी पोस्को एक्ट की बात हो रही है, तो पोस्को एक्ट है वो कब पारित हुआ था? 2012 को। प्रीवियस सेट में आया हुआ सवाल है। Protection of children from sexual offence, देखिए बहुत से सवाल हैं यहाँ पर मैं बता रहा हूँ। एक सेक्शन स्पेशल जो जीके का उसमें चालीस सवाल है, लेकिन काफ़ी सवाल जीके के आपको रीजनिंग में देखने को मिल रहे हैं। इस टाइप से उटपटांग हो रहा है, सवाल किसी भी सेक्शन में डाले जा रहे हैं, तो यहाँ से भी कुछ एक्स्ट्रा सवाल मिल सकते हैं आपको। और कुछ यहाँ पर स्टूडेंट सवाल बता देते हैं जो पैराग्राफ में पूछे गए हैं जीके के सवाल, वो भी यहाँ पर इंक्लूड है। तो यौन अपराधों से बच्चों का संरक्षण एक्ट पोस्को एक्ट है वो 2012 में पारित हुआ है और इससे पहले प्रीवियस में आ चुका ये। अगला सवाल यहाँ पर आर्टिकल 30 किससे संबंधित है? इजी सवाल, अल्पसंख्यकों को शैक्षणिक संस्थान चलाने का अधिकार, और आर्टिकल 29 भी अल्पसंख्यक वर्ग से संबंधित है, उनके हितों का संरक्षण, ठीक है। अगला सवाल है जो विभिन्न पदाधिकारी हैं उनकी शपथ से संबंधित अनुसूची में उल्लेख मिलता है वो अनुसूची तीन हो जाएगी, और सभी बारह अनुसूचियां हैं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। पहली है राज्य और संघ शासित प्रदेशों की सूची, सेकंड आपको वेतन वाली मिलेगी, थर्ड है ये आपकी शपथ वाली, चौथी है राज्य सभा में सीटों का आवंटन अनुसूची चार में, अनुसूचित क्षेत्र और जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण अनुसूची पांच में है, असम मेघालय त्रिपुरा मिजोरम, ठीक है, असम मेघालय त्रिपुरा मिजोरम में जनजातीय क्षेत्र का प्रशासन छह में, साथ में है केंद्र और राज्य इनसे संबंधित जो समवर्ती सूची है या फिर संघ सूची राज्य सूची, ये सभी अनुसूची सात में, आधिकारिक भाषाएं आठ में, नौ में क्या है भूमि वाला हो जाएगा जो कि पहली अनुसूची पहले संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था उसमें ये ऐड की गई है। भूमि कार्यकाल भूमि कर है इनसे संबंधित है। अनुसूची दस में क्या मिलने वाला है, दल बदल जो नियम कानून है तो दल बदल विरोध के संबंध में अनुसूची दस में, अनुसूची ग्यारह में पंचायती राज और बारह में है नगर निगम का प्रावधान। नेक्स्ट सवाल यहाँ पर यह है कि भारतीय पुलिस सेवा आईपीएस है वो अपने कंधे पर प्रतीक चिन्हों से सुशोभित करते हैं, जिसमें स्टार वगैरह तलवार वगैरह रहती है प्रतीक चिन्ह जो कि उनके कंधों पर, वो किस देश के पुलिस बल के समान है? तो ऐसा ही कुछ यूनाइटेड किंगडम के पुलिस बल के समान आईपीएस के कंधों पर जो प्रतीक चिन्ह है वो यूके में भी है। अगला सवाल, what is another name for brain fever, जो दिमागी बुखार है उसका अन्य नाम क्या है? तो इसे दोस्तों इंसेफेलाइटिस कहा जाता है। इंसेफेलाइटिस है ये दिमागी बुखार का अन्य नाम है। अगला सवाल ये है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व आपको पूछा है। जनसंख्या घनत्व 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग तीन सौ बयासी व्यक्ति, ठीक है, तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। इससे पहले 2001 में भारत का जन घनत्व था वो 324 व्यक्ति थे, यहाँ पर बढ़ा है तीन हो चुका है। आपको पूछ रहे सबसे कम जनसंख्या घनत्व किस राज्य का है, तो अरुणाचल प्रदेश का है, सत्रह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर एरिया में। सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व है वो है दोस्तों बिहार का, जिसमें ग्यारह सौ छह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर एरिया में। उसके बाद पश्चिम बंगाल का एक हज़ार अट्ठाईस, उसके बाद केरल का है। वैसे ओवरऑल में राज्य की न बात करके ओवरऑल बात करूँ तो यूटी जो दिल्ली है उसका जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है, वो कितना है, ग्यारह हज़ार तीन सौ बीस है दो हज़ार ग्यारह के सेंसस के अकॉर्डिंग। सेल्वी बनाम कर्नाटक राज्यवाद आपको पूछा ये किससे संबंधित है, तो ये दोस्तों लाई डिटेक्टर आपका जो सच झूठ का पता करने वाली मशीन रहती है ना, लाई डिटेक्टर टेस्ट होता है, या फिर नार्को लाई डिटेक्टर परीक्षण से संबंधित था। सेल्वी बनाम कर्नाटक राज्यवाद था। दो हज़ार दस के सर्वोच्च न्यायालय के फैसले के अनुसार नार्को या लाई डिटेक्टर परीक्षणों का अनैच्छिक क्रियान्वयन किसी व्यक्ति की मानसिक गोपनीयता है, यानी मानसिक जो प्राइवेसी रहती है मेंटल, उसमें एक घुसपैठ के तरीके से माना गया है सेल्वी बनाम कर्नाटक राज्यवाद में। शंघाई सहयोग संगठन की जो प्रथम सम्मेलन हुआ था वो कहाँ पर हुआ था? एससीओ का प्रथम सम्मेलन है वो शंघाई में ही हुआ था, चाइना में। कब हुआ था? दो हज़ार एक में हुआ था, क्योंकि जो शंघाई सहयोग संगठन की स्थापना है वो पंद्रह जून दो हज़ार एक को शंघाई में हुई थी और वहीं पर इसका प्रथम समिट हुआ था। इसका हेडक्वार्टर बीजिंग चाइना में है। रूसी और चीनी एससीओ की आधिकारिक भाषा है। वर्तमान में सदस्य देश नौ है, पहले आठ थे, अभी ईरान शामिल हुआ है दो हज़ार इक्कीस में सत्रह सितंबर को शंघाई सहयोग संगठन के नेताओं के इक्कीसवें शिखर सम्मेलन में ईरान को यहाँ पर नौवां पूर्ण राज्य के रूप में स्वीकार किया गया। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट ये हो जाता है। बाकी भारत और पाकिस्तान दो हज़ार सत्रह में ऐड हुए थे और एससीओ के प्रमुख समिट में उन्नीसवां जो समिट हुआ था वो किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक में, बीसवां समिट है ये दोस्तों रशिया में हुआ था वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए। अभी इक्कीसवां हुआ है दो हज़ार इक्कीस में ताजिकिस्तान में हुआ है और दो हज़ार बाईस में उज्बेकिस्तान समरकंद में होने वाला है। अगला सवाल, आठवीं अनुसूची में कौन सी भाषा नहीं है? ऑप्शन पर आधारित है, ये प्रीवियस में आ चुका है। बाकी कुल बाईस भाषाएं जो आठवीं अनुसूची में है, बार बार बताता हूं मैं आपको। असमीज, बंगाली, बोडो, डोगरी, गुजराती, हिंदी, कन्नड़ है, कश्मीरी, कोंकणी और फिर यहाँ पर मैथिली, मलयालम, मितई या फिर मणिपुरी, ये मितई को ही कहा जाता है, मराठी, नेपाली, ओडिया, पंजाबी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, तमिल, तेलुगु और उर्दू। ये टोटल बाईस भाषाएं हैं आठवीं अनुसूची में। अब दोस्तों इसमें इंग्लिश भी नहीं है और भोजपुरी भी नहीं है, बाकी याद रखना है इसमें नेपाली है, ठीक है, कंफ्यूज मत होना, और इसके अंतर्गत उर्दू भी है। अगला सवाल है, बाकी आपको पता होना चाहिए शुरुआत में आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाएं न होकर बारह भाषाएं थी। बारह भाषाएं संविधान में, सॉरी चौदह भाषाएं, बारह नहीं चौदह भाषाएं संविधान में शामिल थी और बाद में ऐड हुई है, जैसे कि सिंधी को उन्नीस सौ सड़सठ में ऐड किया गया है पहली बार, इक्कीसवां संविधान संशोधन के तहत सिंधी को उन्नीस सौ सड़सठ में। उसके बाद कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली को, ये तीन भाषाएं हैं उन्नीस सौ बानवे में इकहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत, और उसके बाद बानवे संविधान संशोधन दो हज़ार तीन के तहत चार भाषा बोडो, डोगरी, मैथिली, संताली दो हज़ार तीन में नाइन्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के तहत ऐड की गई है। आर्टिकल दो सौ छब्बीस किससे संबंधित है? तो रिट याचिका है, वो जो हाईकोर्ट लग हाईकोर्ट में रिट याचिका दायर करते हैं आर्टिकल दो सौ छब्बीस के तहत और सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल बत्तीस के तहत। दहेज हत्याएं से संबंधित आईपीसी की धारा कौन सी है? दहेज हत्या से संबंधित आईपीसी की धारा है ये दोस्तों धारा है तीन बी, आईपीसी की धारा 304 बी में दहेज हत्या के बारे में वर्णन मिलता है। ये 304 बी थी। यदि बात करूं आईपीसी की धारा केवल 304 की, तो गैर इरादतन हत्या है उससे संबंधित आईपीसी की धारा 304 है, जो मृत्यु का कारण हो और गैर इरादतन हत्या हो, जिसे मृत्यु देने के इरादे से किया गया हो, मृत्यु हो गई तो उसे आजीवन कारावास की सज़ा दी जाएगी या उस व्यक्ति को किसी एक अवधि के लिए कारावास की सज़ा होगी जो 10 साल तक बढ़ाया जा सकता है। आपको 304 बी इसमें भी कहीं ना कहीं मृत्यु हो रही है 304 बी में भी, जो कि दहेज हत्या। अब देखिए इसमें एक कंडीशन बनती है जो आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है कि यदि किसी स्त्री की मृत्यु है, वो जब उनका विवाह हो जाता है उसके 7 साल इनके बीच में होती है, उस केस में ये दहेज हत्या का केस बन सकता है। यदि वहाँ पर कुछ सामान्य परिस्थितियों से अलावा कोई मृत्यु के कारण बनता है, यानी सामान्य परिस्थितियों में मृत्यु न होकर कोई अन्यथा मृत्यु हुई है, उस केस में हो सकता है कहीं ना कहीं दहेज वाली हत्या भी आ जाए सामने। तो 7 वर्ष से कम जो साल है आपके विवाह है उनके मध्य होनी चाहिए। और फिर यदि कहीं लगता है कि पहले कोई क्रूरता की गई हो दहेज से संबंधित, उस केस में ये दहेज मृत्यु का कारण बन सकता है। और अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर अनुच्छेद 170 2 और खंड 1 आपको पूछा ये किससे संबंधित है। वैसे अनुच्छेद 170 है विधानसभाओं की संरचना से। अब आर्टिकल 170 2 के खंड 1 के प्रायोजन के लिए, जिसमें प्रत्येक राज्य को प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र में ऐसी रीति से विभाजित किया जाएगा प्रत्येक राज्य को कि प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र की जनसंख्या का उसको आवंटित आवंटित स्थानों की संख्या से अनुपात समस्त राज्य में यथासाध्य एक ही। ये दोस्तों राज्यों के निर्वाचन क्षेत्र में विभाजित करने के उनको जनसंख्या के अकॉर्डिंग वाला आर्टिकल 176 2 1 जो विधानसभा है उनकी एरिया के बारे में 176 है विधानसभा की संरचना है, इसके अंतर्गत पूछा गया है डी। वाष्पीकरण के फलस्वरूप क्या होता है, तो वाष्पीकरण के उदाहरण दे रखे थे, आप कमेंट करके बताना एग्जैक्ट क्या एग्जाम्पल थे। वाष्पीकरण में क्या होता है, द्रव वाष्प में परिवर्तित हो जाता है। सेकेंड प्रशासनिक सुधार आयोग के अध्यक्ष कौन है? सेकेंड प्रशासनिक सुधार आयोग के अध्यक्ष वीरप्पा मोइली थे। इसका गठन दोस्तों 31 अगस्त 2005 को हुआ है। तो सेकेंड प्रशासनिक सुधार आयोग के अध्यक्ष वीरप्पा मोइली। प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग जिसका गठन 5 जनवरी 1966 को हुआ था, शुरुआत में अध्यक्ष मोरारजी देसाई थे, बाद में वो उप प्रधानमंत्री बने तो उनके स्थान पर अध्यक्ष है वो हनुमंतैया हैं, इसके अध्यक्ष बने थे वीरप्पा मोइली सेकेंड प्रशासनिक सुधार आयोग के, और प्रथम के मोरारजी देसाई याद रखना है। सीबीआई की स्थापना कब हुई थी? सीबीआई सीबीआई यानी सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, इसकी स्थापना पूछा तो उन्नीस में हुई थी, एक अप्रैल को हुई है। वर्तमान में इनके डायरेक्टर जनरल है वो सुबोध कुमार जायसवाल है। नेक्स्ट वाले यहाँ पर स्नैपचैट का सिंबल क्या है, तो स्नैपचैट ऐप है उसका लोगो पूछा है, इस टाइप से आप देख सकते हो ये लोगो है। एक मुस्लिम महिला भारत में तलाक के लिए पति का ठिकाना कितने वर्षों तक अज्ञात रहने का प्रावधान है? ठीक है, एक मुस्लिम महिला भारत के अंतर्गत यदि तलाक केस करती है तो उसके लिए जो कंडीशन रहती है तो कितने वर्ष तक पति है उनका ठिकाना पता नहीं है, अज्ञात है, उस केस में वो तलाक के लिए जा सकती हैं कोर्ट में। तो चार साल तक यदि उनका ठिकाना अज्ञात रहता है तो मैं आपको बता देता हूँ जो मुस्लिम विवाह विघटन अधिनियम उन्नीस के तहत जो महिला तलाक की मांग कर सकती है उसके लिए कंडीशन क्या है? या तो चार साल की अवधि के लिए पति का ठिकाना अज्ञात हो, या फिर पति कम से कम दो साल से पत्नी को भरण पोषण देने में विफल रहा हो, या पति सात या अधिक वर्षों से कारावास में हो, उस केस में भी वो तलाक ले सकती है, या फिर पति वैवाहिक दायित्वों को पूरा करने में असमर्थ हो। उसके बाद कंडीशन ये भी हो सकती है अगर लड़की की शादी पंद्रह साल से पहले हो गई हो, वह अट्ठारह साल की होने से पहले रिश्ता खत्म करने का फैसला कर सकती हैं। पति क्रूरता के कृत्यों में लिप्त रहता है, ज़्यादा क्रूरता करता है, उस केस में भी वो तलाक के लिए मांग कर सकती हैं। तो आपको जो ठिकाने वाला पूछा था उनका पता नहीं कहाँ पर रह रहा है, अज्ञात है, चार वर्ष तक हो गए हैं, तो वो एक मांग हो सकती है। बाकी वो तो था ऊपर वाला तो मुस्लिम के केस में, ठीक है, मुस्लिम जो अधिनियम है, मुस्लिम विवाह विघटन अधिनियम उन्नीस सौ उनतालीस के तहत। बाकी भारतीय तलाक अधिनियम अठारह सौ उनहत्तर क्या कहता है कि किस केस में तलाक की मांग हो सकती है? व्यभिचार है, दूसरे धर्म में परिवर्तन के केस में, तलाक के दाखिल होने से पहले कम से कम दो साल के लिए विकृत दिमाग, कुष्ठ या संचारी यौन रोग से पीड़ित जोड़ों में से एक, सात या अधिक वर्षों की अवधि के लिए जीवित देखा या सुना नहीं हो, सात वर्ष हो गए हैं और अभी तक उनको देखा भी नहीं हो, सुना भी नहीं हो, उस केस में भी कम से कम दो साल के लिए वैवाहिक अधिकारों की बहाली का पालन करने में विफलता रही हो, तो ये कुछ कंडीशन है जिसमें ये मांग कर सकती है तलाक की। अगला सवाल है, कोहरे में कैद रंग हिंदी के विख्यात साहित्यकार, ये जो रचना है कोहरे में कैद रंग, ये हिंदी के विख्यात साहित्यकार गोविंद मिश्र के द्वारा रचित है। तो इनको इस उपन्यास के लिए कौन सा अवार्ड मिला है? तो अवार्ड इन्हें मिला है साहित्य अकादमी पुरस्कार जो हिंदी भाषा का दो हज़ार आठ में। स्वदेशी आंदोलन से एक सवाल पूछे गए हैं आपके सेकंड सेट में। तो स्वदेशी आंदोलन की बात करें तो उन्नीस सौ पाँच में बंगाल विभाजन के बाद इसकी शुरुआत हुई है। लॉर्ड कर्जन ने उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच को बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा की, जिसका रिजल्ट ये रहा कि सात अगस्त उन्नीस सौ पाँच को कलकत्ता के टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा हो गई थी। और इसके प्रमुख कार्यकर्ता में अरविंद घोष, रविंद्रनाथ ठाकुर, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, ये स्वदेशी आंदोलन के मुख्य कार्यकर्ता हैं। ये आंदोलन उन्नीस सौ पाँच से उन्नीस सौ ग्यारह तक चला था। और अगला सवाल देख लेते हैं यहाँ पर जो आपके थर्ड सेट में पूछे गए हैं। इन सभी कैंडिडेट का धन्यवाद जिन्होंने तृतीय पारी के सवाल है वो टेलीग्राम पर सेंड किए हैं। तो थर्ड सेट का पहला सवाल, बरकाह परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ पर है? बरका न्यूक्लियर पावर प्लांट की बात करें तो यूएई यूनाइटेड अरब अमीरात में है। फिर यहाँ पर एक सीआरपीसी की धारा से पूछा गया है, सीआरपीसी की धारा एक सौ तिहत्तर किससे संबंधित है? तो अन्वेषण के समाप्त हो जाने पर पुलिस अधिकारी की रिपोर्ट, जब अन्वेषण पूर्ण हो जाए उस केस में जो पुलिस अधिकारी की रिपोर्ट है वो सीआरपीसी की धारा एक सौ तिहत्तर से संबंधित हो जाएगी। इसमें भी अलग अलग खंड से पूछा गया तो आप कमेंट करना। तो इसमें तीन एक सौ तिहत्तर एक में इस अध्याय के अधीन किया जाने वाला प्रत्येक अन्वेषण अनावश्यक विलंब के बिना पूरा किया जाना जाएगा। और फिर यहाँ पर दो क्या कहता है, एक सौ तिहत्तर के भाग दो में क्या है कि जैसे ही अन्वेषण पूरा होता है वैसे ही पुलिस थाने का भार साधक अधिकारी पुलिस रिपोर्ट पर उस अपराध का संज्ञान करने के लिए मजिस्ट्रेट को राज्य सरकार के द्वारा विहित प्रारूप में एक रिपोर्ट है वो देगा।
अगला सवाल यहाँ पर न्यायिक समीक्षा की न्यायालय की शक्ति का स्रोत क्या है? न्यायिक समीक्षा आपको जुडिशियल रिव्यू के बारे में पूछा गया है, तो इसका स्रोत है ये सबसे पहले न्यायिक समीक्षा की समीक्षा है कहाँ पर उल्लेख हुआ था? यूएसए में। यूएसए में सबसे पहले, और यूएसए से ही न्यायिक समीक्षा है, ये जो स्रोत है भारत के संविधान में आया वो यूएसए से ही अडॉप्ट किया गया है। तो यूएसए में कोर्ट ने, यूएसए की बात कर रहा हूँ, उस समय एक केस था, कोर्ट ने इस सिद्धांत को मार्बरी बनाम मेडिसिन 1803 का मामला था, वहां पर उस समय ये न्यायिक समीक्षा का उल्लेख हुआ था। और अभी देखिए भारत में भी न्यायिक समीक्षा से संबंधित काफ़ी आर्टिकल हैं जहां से एग्जाम में सवाल आ, आते रहते हैं। तो आर्टिकल जिसमें आपकी बत्तीस हैं, आर्टिकल दो सौ चौवन है, दो सौ छब्बीस है, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। आर्टिकल तीन सौ बहत्तर है, तो आर्टिकल तीन सौ बहत्तर है जिसमें भाग एक तीन सौ बहत्तर का भारतीय संविधान के लागू होने से पूर्व बनाए गए किसी कानून की न्यायिक समीक्षा से संबंधित प्रावधान। आर्टिकल तेरह ये अनुच्छेद घोषणा करता है कि कोई भी कानून जो मौलिक अधिकारों से संबंधित किसी भी प्रावधान का उल्लंघन करता है वो मान्य नहीं होगा, मौलिक अधिकारों का जो उल्लंघन करता हो। फिर यहाँ पर आर्टिकल बत्तीस और रिट वाले जो हो जाएंगे सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट का। आर्टिकल दो सौ इक्यावन और चौवन में कहा गया है कि संघ और राज्य कानूनों के बीच असंगतता के मामले में राज्य कानून शून्य हो जाएगा, संघ का ही रहेगा, वो आर्टिकल दो सौ इक्यावन और चौवन में देखने को मिलता है। सवाल है शिक्षा का अधिकार जो छह से चौदह साल के बच्चों के लिए मौलिक अधिकार है वो किस आर्टिकल में है? शिक्षा का अधिकार आर्टिकल इक्कीस ए में है। शिक्षा का अधिकार जो कि एट्टी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट दो हज़ार दो के जरिए ऐड किया गया है। इसी संविधान संशोधन के तहत ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य भी ऐड किया गया था एट्टी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट दो हज़ार दो में। नेक्स्ट वाले यहाँ पर किस संसदीय समिति में सभी सदस्य लोकसभा सदस्यों में से होते हैं? संसदीय समिति जो प्राकलन समिति है इसमें टोटल तीस सदस्य होते हैं और तीस के तीस सदस्य वो लोकसभा के सदस्य रहते हैं, न कि राज्यसभा के। जैसे अन्य समिति में आपकी लोक लेखा समिति है, सरकारी उपक्रम संबंधी समिति है, इसमें राज्यसभा और लोकसभा दोनों के सदस्य रहते हैं। जैसे लोक लेखा समिति में टोटल जो बाईस सदस्य है उसमें पंद्रह लोकसभा के और सात राज्यसभा के। इसी प्रकार इसमें भी पंद्रह लोकसभा और सात राज्यसभा के। प्राकलन समिति है इसमें तीस सदस्य हैं वो लोकसभा के ही रहते हैं। तो ये जो समिति है संसदीय समिति है ये मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के आधार पर उन्नीस सौ इक्कीस से ये समितियां हैं वो अस्तित्व में आई थी, जो आर्टिकल एक सौ पाँच में इनका जिक्र भी है। अगला सवाल, राजस्थान में बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? तो राजस्थान की आधिकारिक भाषा हिंदी है और इसमें एक और गोवा का भी पूछा गया है, गोवा की आधिकारिक भाषा कोंकणी है। और इंग्लिश किसकी आधिकारिक भाषा है? सिक्किम, मेघालय, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश की ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश है। केरल की मलयालम, महाराष्ट्र की मराठी, मिजोरम की मिजो, कर्नाटक की कन्नड़ है, ये ऑफिशियल लैंग्वेज है। और इससे पहले एसएससी के एग्जाम्स में एनटीपीसी में भी आया था, जो यूटी है उनकी ऑफिशियल लैंग्वेज थी, जिसमें एनटीपीसी में लक्षद्वीप की पूछी थी आधिकारिक भाषा क्या है, तो मलयालम है लक्षद्वीप की। अन्य जैसे अंडमान निकोबार की हिंदी इंग्लिश है, चंडीगढ़ की इंग्लिश है, दादर नगर हवेली दमन दीव की गुजराती कोंकणी मराठी हिंदी है, दिल्ली की हिंदी और इंग्लिश दोनों है, पुदुचेरी की तमिल फ्रेंच इंग्लिश है, ये सभी ऑफिशियल लैंग्वेज है। लक्षद्वीप की मलयालम याद रखना है।
अंतरात्मा की स्वतंत्रता सभी नागरिकों को धर्म मानने, अभ्यास करने, प्रचार करने की स्वतंत्रता है। ये कौन से आर्टिकल में है? तो अनुच्छेद 25 में है। अंतःकरण की और धर्म की अबाध रूप से मानने, आचरण और प्रचार करने की जो शक्ति है वो आर्टिकल 25 में है। अगला सवाल, सूचना का अधिकार कानून कब बनाया गया था या फिर केंद्रीय सूचना आयोग की स्थापना कब हुई है? दोनों ही केस में आंसर 2005 है। सूचना का अधिकार जो स्वतंत्रता अधिनियम, देखिए सूचना का अधिकार है, इससे पहले इसका अग्रदूत था वो था सूचना की स्वतंत्रता अधिनियम, फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट आया था 2002 में, ये याद रखना है, ये इसका अग्रदूत था। और उसके बाद केंद्रीय सूचना आयोग की स्थापना भी 2005 में हुई है, 12 अक्टूबर को। अगला सवाल है ऑल इंडिया सर्विस एक्ट यानी अखिल भारतीय सेवा अधिनियम कब पारित हुआ है? उन्नीस सौ इक्यावन में, अखिल भारतीय सेवा अधिनियम। गोवा की आधिकारिक भाषा है कोंकणी पूछा गया है। अगला सवाल यहाँ पर करुणालय कविता संग्रह के लेखक जयशंकर प्रसाद। नेक्स्ट पूछा गया है उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी क्या है? ठीक है, state bird of Uttar Pradesh है, तो आप सभी को पता होगा सासक्रेन। सत्तरवीं लोकसभा में महिला सांसदों की संख्या कितनी है? सर्वाधिक अब तक महिला सांसद है वो सत्तरवीं लोकसभा में भी इनकी संख्या सर्वाधिक रही है, जो कि अठहत्तर महिला सांसद है। टोटल सदस्य 550 की ये चौदह फीसदी कह सकते हो, तो चौदह प्रतिशत है, अठहत्तर महिला रही हैं। सत्तरवीं लोकसभा में भी महिला सांसद हैं अब तक जो सर्वाधिक कह सकते हो। इससे पहले सोलहवीं लोकसभा में महिला सांसदों की संख्या, एमपी की संख्या वो बासठ थी। Which city is known as the Manchester of India? ठीक है, मैनचेस्टर है जैसे कि ये इंग्लैंड की सिटी है जिसमें टेक्सटाइल, कपड़ा वगैरह का पावर हाउस है ये, तो इस प्रकार भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है अहमदाबाद को। नवाबों की नगरी किस उत्तर प्रदेश की सिटी को नवाबों की नगरी कहा जाता है? लखनऊ को कहा जाता है, याद रखना। जगन्नाथ जो मंदिर पुरी उड़ीसा में है, तो आपको पूछा है कि जगन्नाथ मंदिर है इसका निर्माण किसने करवाया था? तो अनंत वर्मन चोडगंग है, इनके द्वारा 1161 सीई में निर्माण अनंत वर्मन के द्वारा कराया गया है, जो कि पूर्वी गंगा वंश का शासक रहे हैं। इन्होंने कलिंग की दक्षिण भाग पर शासन किया है और ग्यारहवीं शताब्दी में इसका निर्माण इन्होंने शुरू कराया था। ये जो जगन्नाथ मंदिर प्रीवियस एग्जाम पूछा हुआ किस शैली में निर्मित है, तो कलिंगा आर्किटेक्चर में निर्मित ये श्री कृष्ण को समर्पित मंदिर है, जो कि ओडिशा राज्य के तटवर्ती सिटी पुरी में है। संविधान में टोटल मौलिक कर्तव्य हैं ग्यारह। कब ऐड किए गए हैं? तो उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा आर्टिकल इक्यावन ए में भाग चार ए में ऐड किए गए हैं। और फिर यहाँ पर ये कहाँ से लिए गए हैं? संविधान के मौलिक कर्तव्य हैं, ये रूस से लिए गए हैं। स्वर्ण सिंह समिति है, इनकी अनुशंसा पर इनको ऐड किया गया है। और एग्जाम में बहुत बार आ जाता है कौन सा मौलिक कर्तव्य नहीं, तो ग्यारह मौलिक कर्तव्य है कौन से, वो आपको एक बार की पता होना चाहिए है कौन से ग्यारह मौलिक कर्तव्य। देखिए इनमें से जो पूछा जाता है कि ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य कब ऐड किया गया है, तो ग्यारहवां जो के वाला है माता पिता या संरक्षक छह से चौदह वर्ष के बच्चों हेतु प्राथमिक शिक्षा प्रदान करेगा, ये ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य है जो कि एट्टी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 2002 के जरिए ऐड किया गया है। सवाल है किस राज्य में समान नागरिक संहिता लागू है, तो राज्य है गोवा, जहां पर ये समान नागरिक संहिता जो कि आर्टिकल चौवालीस में ये वर्णन इसका मिलता है।
वित्त आयोग का गठन आर्टिकल 280 इजी सवाल है। वर्तमान में पंद्रहवां वित्त आयोग जिनके अध्यक्ष एन के सिंह हैं, इससे पहले डॉक्टर वाई बी रेड्डी रहे हैं। प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष के सी नियोगी रहे थे। अगला सवाल देखते हैं, सवाल नंबर ट्वेंटी थर्ड शिफ्ट के सवाल ये आप देख पा रहे हो और मैंने यहाँ पर आपको लाइक का टारगेट दिया है 6000 लाइक का, आई होप आप कंप्लीट कर देंगे। तो सवाल नंबर ट्वेंटी है, भारतीय दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर की धारा एक सौ चौवन का संबंध किससे है? तो आपको पूछा है भारतीय दंड प्रक्रिया संहिता यानी सीआरपीसी की धारा एक सौ चौवन है, ये एफआईआर की प्रक्रिया से संबंधित है। एफआईआर संज्ञेय अपराध होने पर दर्ज की जाती है। देखिए आपको पूछा जा सकता है एक जीरो एफआईआर भी होती है। तो जीरो एफआईआर क्या होती है? जैसे कि कहीं पर अपराध हो रहा है या फिर कोई भी घटना हो गई है जो इस किसी भी थाना क्षेत्र जो आपका नज़दीक था वहाँ पर आप गए हो, लेकिन वो घटना उस थाना क्षेत्र की नहीं है, उस केस में वो कहेंगे जहाँ जिस भी थाने की ये घटना है वहाँ पर आप एफआईआर दर्ज करेगी। लेकिन जो नियम कहता है, आपका अधिकार कहता है कि वहाँ पर आप जीरो एफआईआर दर्ज करा सकते हो, वो बाद में ट्रांसफ़र कर देते हैं। जो उसी थाना क्षेत्र की घटना न होने के बावजूद भी जो एफआईआर दर्ज होती है वो जीरो एफआईआर रहती है। और एफआईआर का प्रावधान जो धारा सीआरपीसी की एक सौ चौवन में देखने को मिलता है। गिरफ्तारी के संबंध में परामर्श लेने का अधिकार किस आर्टिकल में है? तो आर्टिकल 22 में है। गिरफ्तारी और नजरबंदी के खिलाफ सुरक्षा है, आर्टिकल 22 में वो वकील की सलाह ले सकते हैं गिरफ्तारी के केस में, ये आर्टिकल 22 में है जो मजिस्ट्रेट के समक्ष पेश किया जाता है 24 घंटे से पहले। प्रथम आयकर अधिनियम कब पारित हुआ था? 1961 में हुआ था। ठीक है, प्रथम आयकर अधिनियम है 1961 में। और ये जो आयकर अधिनियम 1961 है इसमें टोटल दो सौ अट्ठानवे धाराएं हैं और अनुसूचियां कितनी? तो चौदह अनुसूचियां और दो सौ अट्ठानवे धाराएं हैं। मोटर वाहन अधिनियम 2019 में किस धारा के तहत दोपहिया वाहनों पर हेलमेट नहीं लगाने पर जुर्माने का प्रावधान है? तो बार बार रिपीट हो रहा है, धारा एक सौ चौरानवे डी, डॉन मत बनना है, आपको हेलमेट लगा के ही चलना है। तो एक सौ चौरानवे डी है, इसी में हेलमेट न लगाने के केस में हजार रुपये का जुर्माना और तीन महीने के लिए लाइसेंस रद्द हो सकता है। इससे प्रीवियस में बता चुका हूँ, बिना लाइसेंस के वाहन चलाने पर एक सौ इक्यासी वाली आपकी धारा लागू होगी मोटर वाहन एक्ट की, जिसमें पाँच हजार रुपये के जुर्माने का प्रावधान है। शराब पीकर के केस में धारा एक सौ पिचासी दस हजार के जुर्माने का प्रावधान है। और जो ओवरलोडिंग करते हो, क्षमता से ज़्यादा यात्री होते हैं, उस केस में जो एक सौ चौरानवे ए वाली धारा लगती है, एक सौ चौरानवे बी के तहत सीट बेल्ट नहीं लगाने पर हजार रुपये के जुर्माने जुर्माने का प्रावधान है। तो ये सारे आपको मोटर वाहन एक्ट की धाराएं और कितने रुपए के जुर्माने का प्रावधान है जरूर याद करके जाना होगा। अगला सवाल यहाँ पर, द्वैत अद्वैतवाद के प्रतिपादक कौन है? ठीक है, द्वैताद्वैतवाद या फिर द्वैत अद्वैतवाद के प्रतिपादक है निम्बार्काचार्य। निम्बार्काचार्य हैं, ये अद्वैत और द्वैत दोनों को ही सही मानते हैं, तो द्वैत अद्वैतवाद के प्रतिपादक हैं जगत गुरु निम्बार्काचार्य। आपको इससे संबंधित अन्य जैसे कि विशुद्ध अद्वैतवाद की प्रतिपादक हैं गुरु वल्लभाचार्य, अद्वैतवाद के हैं जगत गुरु आदि शंकराचार्य, विशिष्ट अद्वैतवाद के पूछे तो ये रामानुजाचार्य हैं और द्वैतवाद के, ठीक है, ये द्वैत अद्वैत था, आपको द्वैतवाद पूछे तो माधवाचार्य इनके प्रवर्तक हैं। अगला सवाल है, केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना किसकी सिफारिश पर की गई थी? केंद्रीय सतर्कता आयोग है, इससे पहले आपको पूछा गया था केंद्रीय सतर्कता आयोग की नियुक्ति कौन करते हैं, जिसमें मैंने बताया था कि इस आयोग की जो यहाँ पर सिफारिश है वो संथानम समिति के द्वारा की गई, आज पूछ लिया है, वहीं से मैंने फैक्ट उठाया डायरेक्टली। तो ये भ्रष्टाचार रोकने से संबंधित सुझाव देने के लिए गठित किया गया था केंद्रीय सतर्कता आयोग, कब? उन्नीस सौ चौंसठ में। और इसे जो संवैधानिक दर्जा मिला है वो केंद्रीय सतर्कता आयोग अधिनियम दो हज़ार तीन के तहत दिया गया है। वर्तमान में केंद्रीय सतर्कता जो आयुक्त है वो कौन है? सुरेश एन पटेल है। अगला सवाल है ग्वादर पोर्ट कहाँ पर है? ये एक आपको पैराग्राफ दे रखा था, उसी में से सवाल पूछा गया है। इससे पहले भी प्रीवियस सेट में भी आ चुका है सेम सवाल। पाकिस्तान के बलूचिस्तान में है ग्वादर पोर्ट। फलों से फैलने वाला वायरस कौन सा है? फ्रूट से फैलने वाला तो निपा वायरस हो जाएगा। अल्पसंख्यक वर्ग के उत्थान के लिए जो आयोग का गठन हुआ वो राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग है। कब हुआ था? उन्नीस सौ बानवे में हुआ था राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग अधिनियम उन्नीस सौ बानवे याद रखना है। और राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के प्रथम अध्यक्ष है वो मोहम्मद सरदार अली खान। किस कांग्रेस अधिवेशन में नरम दल और गरम दल है वो अलग हो गई थी कांग्रेस? तो वो हुई थी दोस्तों सूरत अधिवेशन उन्नीस सौ सात की बात है। अध्यक्षता की थी रासबिहारी घोष ने इस अधिवेशन की। और गरम दल की बात करें तो इनके नेता हैं लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और विपिन चंद्र पाल, अरविंद घोष हैं। अब आपको पूछ लें वापस एकजुट कब हुए थे, तो उन्नीस सौ सोलह के जो लखनऊ अधिवेशन हुआ था कांग्रेस का, उसमें ये दोनों ही दल वापस एक साथ आ गए थे। अलग हुए थे वो उन्नीस सौ सात के सूरत अधिवेशन में हुए थे। अगला सवाल है किस विषय पर राज्य और केंद्र सरकार दोनों कानून बना सकते हैं, जिसमें आपको ऑप्शन पर आधारित होगा जो समवर्ती सूची के विषय दिए रहेंगे। एक स्टूडेंट बताया कि उन्होंने जो टिक किया था वो एग्रीकल्चर किया था, जो उनका गलत होगा क्योंकि जो एग्रीकल्चर कृषि है वो राज्य सूची का विषय जो इसमें विकल्प दे रखा था। समवर्ती सूची के प्रमुख विषय में वैसे इसके बावन विषय है वर्तमान में। तो ये जो आप देख सकते हो क्रिमिनल लॉ हो जाएगा, अपराध के नियम जो, और इसके बाद मैरिज और डिवोर्स है, विवाह और तलाक है, एविडेंस एंड ओथ शपथ वगैरह, प्रोटेक्शन ऑफ वाइल्ड एनिमल वन्य जीवों का संरक्षण है पक्षियों से, ड्रग्स हैं जितनी भी दवा है पॉइजन्स है, ट्रेड यूनियंस है, इंडस्ट्रियल और लेबर लेबर डिस्प्यूट होते हैं, एजुकेशन शिक्षा आपको ऑप्शन मिला होगा इसमें यदि हो तो बताना, पोर्ट शिपिंग है, नेविगेशन, ट्रेड कॉमर्स है, इलेक्ट्रिसिटी है, आर्कियोलॉजिकल साइट है, ये सभी समवर्ती सूची के विषय हैं जिसमें केंद्र और राज्य दोनों कानून बना सकती हैं। देखिए वन है, वनों को समवर्ती सूची में कब स्थानांतरित किया गया है? बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत। ट्विटर का हेडक्वार्टर आपको पूछा है कैलिफोर्निया यूएस में है, सैन फ्रांसिस्को में। अनुच्छेद दो सौ तिरसठ किससे संबंधित है? तो केंद्र तथा राज्यों के मध्य समन्वय स्थापित करने के उद्देश्य से अंतर्राज्यीय परिषद की गठन का प्रावधान आर्टिकल दो सौ तिरसठ में। अग्रिम जमानत से संबंधित आपको एक प्रसिद्ध वाद पूछा है, तो ये गुरबख्श सिंह सिबिया बनाम पंजाब राज्य ऑप्शन मिला होगा। गुरबख्श सिंह सिबिया बनाम पंजाब राज्य है, ये ऐतिहासिक निर्णय में अग्रिम जमानत देने के संबंध में दिशा निर्देश जारी हुए। अग्रिम जमानत जमानत आपको मिल जाती है, कब मिलेगी? जब आपको लगता है कि कहीं ना कहीं पुलिस आपको अरेस्ट करने वाली है तो कोर्ट में आप यदि सही एविडेंस है तो आप वहां पर अग्रिम जमानत ले सकते हो। तो पुलिस है जो भी अवधि रहती है जमानत की वहां तक आपको अरेस्ट नहीं करेगी। तो ये कुछ मामले हैं अग्रिम जमानत से संबंधित, जैसे कि एमपी और अन्य बनाम रामकृष्ण बलोठिया है जिसमें अग्रिम जमानत दी गई है, सावित्री अग्रवाल बनाम महाराष्ट्र, एमपी अब्राहम और एक अन्य बनाम महाराष्ट्र है, रहना जलाल बनाम केरल, भद्रेश विपिन और जो नाथू सिंह वाला केस है इसमें जैसे नाथू सिंह और ओमपाल सिंह बनाम उत्तर प्रदेश में नहीं मिली अग्रिम जमानत, सुशीला अग्रवाल इन दोनों में। और अगला सवाल देखते हैं, बाकी धारा कौन सी लगती है अग्रिम जमानत के लिए? धारा 438 है। सीआरपीसी की धारा 438 के तहत आप अग्रिम जमानत का लाभ उठाकर खुद को गिरफ्तारी से बचा सकते हो। महादेवी वर्मा का प्रथम काव्य संग्रह है वो निहार है, हिंदी में सवाल होगा ये। एक सवाल पूछा गया है यहाँ पर, वोल्गा, मिसिसिपी, डैन्यूब, राइन, ये जो कैस्पियन सागर में इनमें से कौन सी नदी गिरती है? तो इनमें से जो वोल्गा रिवर है वो कैस्पियन सागर में गिरती है, तो ये वोल्गा रिवर हो जाएगी जो कैस्पियन सागर में गिर जाती है। और बाकी जहाँ ऑप्शन देख रखे थे जैसे मिसिसिपी नदी है ये दोस्तों गल्फ ऑफ मैक्सिको में गिरती है जो अटलांटिक ओशन का भाग है। डैन्यूब है ये ब्लैक सागर में गिरती है। अगला सवाल है, नवा विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ पर हुआ है? जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका में 2012 में हुआ था। एक सवाल है, ग्रामीण बैंक की स्थापना किसने की है? यदि आपको ग्रामीण बैंक का स्थापना का पूछा है तो मोहम्मद यूनुस खान के द्वारा बहुत बार एग्जाम आया हुआ सवाल है। ग्रामीण बैंक जो कि ढाका बांग्लादेश में उनके द्वारा उन्नीस सौ तिरासी में स्थापित की गई है। और यदि आपको भारत जो आरआरबी रीजनल रूरल बैंक है, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक का पूछा है तो इसकी स्थापना है वो उन्नीस सौ पचहत्तर में हुई है, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ पचहत्तर को। एक स्टूडेंट ने कुछ इस टाइप से एक अर्बन और लोकल डेवलपमेंट से संबंधित सवाल था, उसकी स्थापना वर्ष पूछा था, तो जिनको याद है थर्ड शिफ्ट का ये कमेंट करके बता सकते हो। अब दोस्तों अपन ब्रीफली देख लेते हैं प्रथम शिफ्ट में पूछे गए सवाल। संक्षिप्त में इसलिए देखेंगे क्योंकि प्रथम शिफ्ट का अलग से वीडियो डाला हुआ वो आप देख सकते हो। बाकी यहाँ पर सारे सवाल एक बार मैं कवर कर लेता हूँ जो प्रथम शिफ्ट के पैंतीस सवाल मिले हैं, इनका धन्यवाद जिन्होंने रियल और ऑथेंटिक सवाल भेजे हैं प्रथम पारी के। तो सवाल और आंसर बताने वाला हूं मैं फर्स्ट शिफ्ट के। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना आपको पूछा है तो उन्नीस सौ तिरानवे में हुई है राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना। इसको संवैधानिक दर्जा काफी इंपॉर्टेंट है, एक सौ दोवां संविधान संशोधन दो हज़ार अठारह के तहत इसको संवैधानिक दर्जा दिया गया है। वर्तमान में इनके चेयरमैन है भगवान लाल साहनी। अगला सवाल देखते हैं, 2011 की जनगणना में सर्वाधिक सेक्स रेशियो है वो किस यूटी का है? तो पुदुचेरी का लिंगानुपात सबसे अधिक है एक हज़ार सैंतीस। सबसे कम लिंगानुपात किस केंद्र शासित प्रदेश का? तो आप कहेंगे दमन दीव का है। सबसे अधिक लिंगानुपात किस राज्य का? तो केरल का है। भारत का लिंगानुपात 943 है 2011 की सेंसस में। 2001 में सेंसस में भारत का था 933 है। और सबसे कम सेक्स रेशियो हरियाणा का आठ सौ उन्यासी है, केरल का एक हज़ार चौरासी सबसे अधिक है। वर्ल्ड वाटर डे विश्व जल दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है। 2021 में इसकी थीम है वैल्यूइंग वाटर। यूटी दिल्ली को विशेष दर्जा देते हुए राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र किस संविधान संशोधन के तहत ऐड किया गया है? उन्नीस सौ इक्यानवे में दोस्तों उनहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत दिल्ली को विशेष राज्य का दर्जा देते हुए राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र घोषित किया था। प्रोटीन की फैक्ट्री राइबोसोम को कहा जाता है और कोशिका का यातायात प्रबंधक है गोल्जिकाय, क्योंकि प्रोटीन का संश्लेषण होता है राइबोसोम में, इसलिए ये प्रोटीन की फैक्ट्री है। कोशिका का शक्तिग्रह है दोस्तों माइटोकॉन्ड्रिया, और आत्मघाती थैली है वो लाइसोसोम है जो पाचन का कार्य करती है। आर्टिकल इकतीस ए और इकतीस बी किस कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के तहत ऐड हुए हैं? तो प्रथम संविधान संशोधन हुआ था जो उन्नीस सौ इक्यावन में, इसी के तहत इकतीस ए और इकतीस बी ऐड हुए और पच्चीसवें कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट में इकतीस सी को ऐड किया गया उन्नीस सौ इकहत्तर में। बाल श्रम निषेध व नियमन कानून कब पास हुआ है? उन्नीस सौ छियासी में। बाल श्रम निषेध व नियमन कानून है उन्नीस सौ छियासी में पारित हुआ है। बाल संरक्षण अधिनियम की बात करें तो दो हज़ार पाँच में हुआ था। किशोर न्याय अधिनियम दो हज़ार पंद्रह का है। नेक्स्ट वाल देखते हैं, सुप्रीम कोर्ट ने जो तीसरे वर्ग के रूप में जो थर्ड, यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने लिंग का जो तीसरा वर्ग है उसमें ट्रांसजेंडर को मान्यता दी, कब दी है? दो हज़ार चौदह में दी है सुप्रीम कोर्ट ने ट्रांसजेंडर को थर्ड जेंडर के रूप में मान्यता। लोकसभा पर राज्य विधानसभा में सदस्यों की उम्र कितनी होनी चाहिए? पच्चीस वर्ष है एमपी एमएलए के लिए और राज्यसभा सदस्य के लिए तीस वर्ष है। फिर मैं बात करूं राष्ट्रपति राज्यपाल के लिए पैंतीस वर्ष है। बाकी वोटिंग की उम्र है वो अट्ठारह वर्ष कब की गई थी? इकसठवां संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ नवासी में, जिसमें मतदान की जो उम्र है लोकसभा राज्यसभा में मतदान करने की उम्र है वो इक्कीस से अट्ठारह की गई थी। काफ़ी इंपॉर्टेंट संविधान संशोधन है। आर्टिकल तीन सौ बयालीस में अनुसूचित जनजाति है, तीन सौ इकतालीस में अनुसूचित जाति का वर्णन। संथाल विद्रोह के नेता कौन है? तो कान्हू, सिद्धू, चांद और भैरव है। और अठारह सौ पचपन में ये हूल विद्रोह यहाँ पर संथाल विद्रोह की शुरुआत हुई थी। अगला सवाल है, अभी तक भारत में कितनी बार वित्तीय आपातकाल? तो आप कहेंगे एक बार भी नहीं। राष्ट्रीय आपातकाल तीन बार। वित्तीय आपातकाल आर्टिकल तीन सौ साठ में पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन युद्ध प्रीवियस सेट में आ चुका है। सेकंड बार उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था भारत पाकिस्तान युद्ध। थर्ड बार जब एक आंतरिक अशांति के केस में इंदिरा गांधी ने यह तीसरा आपातकाल पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर से सतहत्तर तक रहा था। चौथा विश्व हिंदी सम्मेलन है, प्रत्येक शिफ्ट में आया है, तो चौथा भी पूछा है, पोर्ट लुइस मॉरिशस में हुआ था उन्नीस सौ तिरानवे में। तो विश्व हिंदी सम्मेलन आप देख लीजिएगा, पहला नागपुर में उन्नीस सौ पचहत्तर में, दूसरा पोर्ट लुइस उन्नीस सौ छिहत्तर, तीसरा उन्नीस सौ तिरासी न्यू दिल्ली, चौथा उन्नीस सौ तिरानवे, ठीक है, देखिए दस साल के अंतराल में पोर्ट लुइस। फिर उन्नीस सौ छियानवे ये स्पेन में हुआ था, उन्नीस सौ निन्यानवे में छठा लंदन में, सातवां आपको पूछा है सेकेंड शिफ्ट में था, सूरीनाम में हुआ था पैरमारिबो, और आठवां है न्यूयॉर्क सिटी यूएस में, यूएस में आठवां हुआ है, और दसवां भोपाल इंडिया में है। तो नौवां आपको पूछा है थर्ड शिफ्ट में जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका में, पोर्ट लुइस में ग्यारहवां हुआ है और बारहवां फिजी। उत्तर प्रदेश की राज, राज्यसभा सीट कितनी है? सबसे अधिक है इकतीस है। उत्तर प्रदेश में लोकसभा सीट भी सबसे अधिक अस्सी है। और सीआरपीसी की एक सौ पच्चीस वाली धारा है जिसमें पत्नी, संतान और माता पिता के भरण पोषण के लिए आदेश का प्रावधान है। ये कौन सा प्रकरण है? शाहबानो प्रकरण है, जिसमें तलाक ले ली थी शाहबानो ने, फिर उन्होंने निर्वाह के लिए वो कोर्ट चली गई थी, उसके पक्ष में निर्णय आया। अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर, व्यापार वाणिज्य और समागम की स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में है? आर्टिकल तीन सौ एक में व्यापार वाणिज्य और समागम की स्वतंत्रता।
भारत की सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति राष्ट्रपति। अब देखिए सेनाओं की ऑफिसर की जो रैंक है आर्म्ड फोर्सेज की, जिसमें फाइव स्टार रैंक किनकी रहती है, फील्ड मार्शल अस्थायी पोस्ट है, फील्ड एडमिरल रहती है इंडियन नेवी में, इंडियन एयरफोर्स में five star rank marshal of the Indian air force. Four star जैसे कि वर्तमान में जनरल, एडमिरल और एयर चीफ मार्शल है। तो ये सभी पोस्ट का अलग से वीडियो डाला हुआ आप सर्च कर सकते हो Top Trending GK डालकर। चंद्रशेखर आजाद कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश के कानपुर जिले में, ठीक है। ये जो यूनिवर्सिटी है चंद्रशेखर आजाद कृषि विश्वविद्यालय यूपी कानपुर में। बंदी प्रत्यक्षीकरण आपको हेबियस कॉर्पस का अर्थ पूछा है, इसका वैसे शाब्दिक अर्थ रहता है वो आपका शरीर है, बॉडी से ही संबंधित है, लेकिन जो ये रिट से संबंधित हेबियस कॉर्पस है उस समय रिट लगाई जाती है जब आपको हिरासत में ले लिया जाए, जेल में रख दिया जाए और 24 घंटे के भीतर मजिस्ट्रेट के समक्ष पेश करना होता है, लेकिन न करे उस केस में ये आपका अधिकार बनता है हेबियस कॉर्पस का। रिट के जरिए जो हाईकोर्ट में लगाई जाती है आर्टिकल 226 के तहत, सुप्रीम कोर्ट में 32 के तहत। राज्य प्रशासनिक अधिकरण के सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति किसकी सलाह पर करते हैं? तो ये राष्ट्रपति सॉरी राष्ट्रपति जो राज्य प्रशासनिक अधिकरण के सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल की सलाह पर, और केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण के अध्यक्ष की नियुक्ति भारत के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श पर होती है। अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर मोटर वाहन एक्ट के तहत ई रिक्शा में अधिकतम कितनी वाट हो सकती है? तो ये 4000 वाट आपको करेक्ट करना था। प्रीवियस वीडियो मैंने 2000 बताए थे, लेकिन जो प्रस्ताव वो दिया गया था, अभी जो प्रमुख आपको ये पूछा गया है धारा दो ए के अंतर्गत इसमें प्रावधान दे रखा है कि 4000 वाट से अनाधिक नहीं होगी। अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर सेंट्रल हिंदी डायरेक्टरेट है, केंद्रीय हिंदी निदेशालय है, हेडक्वार्टर इसका सॉरी ये कहाँ पर है? तो ये दिल्ली में है, जो कि 1960 में स्थापित हुआ है। श्रीमा शास्त्री पैक्ट जो कब पारित हुआ ये आपको पूछ, श्रीमा शास्त्री पैक्ट है उन्नीस में पारित हुआ था। अगला सवाल है तुलु कहाँ की भाषा है? ये कर्नाटक की है, द्रविडियन लैंग्वेज है। अन्वेषण में कार्रवाई की डायरी सीआरपीसी की किस धारा में उल्लिखित है? पुलिस जो भी अन्वेषण करती है वो डायरी में लिखेगी क्या क्या उन्होंने किया है, जो दंड प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ बहत्तर में उल्लेख है। गिरिजा कुमार माथुर को मैं वक्त के हूँ सामने के लिए कौन सा अवार्ड मिला है? तो साहित्य अकेडमी अवार्ड उन्नीस सौ इक्यानवे को। राजभाषा समिति की सहमति कौन देता है? तो राजभाषा समिति है, इनके जो अध्यक्ष रहते हैं गृह मंत्री अध्यक्ष रहते हैं। तीस इसमें समिति के टोटल सांसद हैं, जिसमें बीस लोकसभा से दस राज्यसभा से होते हैं। संसदीय राजभाषा समिति का गठन इंपोर्टेंट है, उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। ये रिपोर्ट अपनी राष्ट्रपति को सौंपते हैं। अगला सवाल है मौलिक अधिकार और राज्य की नीति निर्देशक तत्वों में क्या समानता, ऑप्शन पर आधारित सवाल था। नेक्स्ट सवाल यहाँ पर उत्तर भारत में जो मंदिर निर्माण की शैली रहती है वो दोस्तों नागर स्टाइल है, और दक्षिण भारत में मंदिर होते हैं द्रविड़ स्टाइल में। इन दोनों की मिश्रित आपको पूछा तो इसे बेसर शैली कहेंगे। कोविड नाइन्टीन संकट से वैश्विक व्यापार की रिकवरी से संबंधित रिपोर्ट है यूएनसीटीएडी के द्वारा प्रकाशित की गई थी। तो United Nations Conference on Trade and Development की ये करंट अफेयर्स सवाल बना है, और इसकी जो स्थापना है यूएनसीटीएडी की उन्नीस सौ चौसठ में जेनेवा स्विट्जरलैंड में हुई है। अगला सवाल है बेन सिल्बरमन किस कंपनी के सह संस्थापक है? तो पिंटरेस्ट कंपनी के सह संस्थापक है बेल बेन सिल्बरमन, ठीक है। और लिंक्डइन के आपको संस्थापक पूछ ले तो रेड हॉफमैन याद रखना है। पंचायतों के लिए निर्वाचन आर्टिकल 243 ट में मिलेगा। पंचायतों की संरचना है संविधान के तिहत्तरवें संविधान संशोधन एक्ट उन्नीस सौ बानवे के तहत त्रिस्तरीय पंचायत राज व्यवस्था की गई थी। अलग अलग दो काफ़ी आर्टिकल है, इसमें आपको ट का पूछा है। पुलिस बल अधिकारों का निर्बंधन अधिनियम उन्नीस सौ छियासठ में पारित हुआ, याद रखना है यह एक्ट। सीआरपीसी की धारा आठ की उपधारा से एक सवाल पूछे गए, वैसे आठ है ये महानगर क्षेत्र से संबंधित है। एक सवाल भूमि सुधार की धारा से है, इस टाइप से पैंतीस सवाल मिले हैं। भूमि सुधार में ये आपको याद रखना है, भूमि अधिग्रहण अधिनियम अठारह सौ चौरानवे और जमींदारी विनाश भूमि व्यवस्था अधिनियम उन्नीस सौ पचास में पारित हुआ है। दोस्तों ये आपकी यूपीएसआई एग्जाम 20 नवंबर 2021 के ऑल शिफ्ट यानी तीनों पारियों में पूछे गए 120 में से 110 सवाल यहाँ पर एक्स्ट्रा फैक्ट सहित कंप्लीट हो चुके हैं। इस एफर्ट के लिए वीडियो लाइक कर देना, 6000 लाइक का एम रखा गया है, फटाक से आप कंप्लीट कर देना ताकि मेरे को जितना अच्छे तरीके से आप सपोर्ट करेंगे तो मोटिवेशन मिलेगा, तो मैं उतना ही जल्दी से और अन्य एक्स्ट्रा फैक्ट सहित और ज़्यादा मैं अन्य आपकी स्पेशल वीडियो ला पाऊंगा ताकि आपके आने वाले शिफ्ट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। पीडीएफ फाइल के लिए आपको टेलीग्राम चैनल जरूर जुड़ जाना है जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और यदि आप प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए जीके की इसी प्रकार से एक्स्ट्रा फैक्ट की पीडीएफ फाइल डाउनलोड करना चाहते हो तो इस वेबसाइट पर विजिट कर सकते हो Top Trending GK dot in. सबसे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगी जहां पर डेमो वीडियो किस टाइप से आपको डाउनलोड करनी है पीडीएफ वगैरह वो आपको मिल जाएगा। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।